गुलेल गैंग का परदाफाश एक चोर गरफतार गुलेल और लोहे के छर्रे से कार का शीशा तोड़ कर देता था चोरी की घचनाओं को अंजाम गुलेल गैंग का खुलासा करते हुए एक चोर को गरफतार किया ये शातिर बदमाश पारकिंग में खड़ी गाड़ियों का शीशा गुलेल और लोहे के छर्रे से तोड़ देता था और चोरी की घचनाओं को अंजाम देता था दिल्ली एंसियार के पारकिंग में देरी तक खड़ी रहने वाली गाड़ियों को ये अपना निशाना बनाता था और गाड़ियों में मौजूद कीमती सामान खासकर लेपटॉप या कैश लेकर फरार हो जाता था पुलिस ने इसके कबजे से तमंचा, गुलेल, इसकूटी, लेपटॉप और मुबाइल लादी की बरामत की है इस गैंग के काफी अन्य साथी इसके फरार बताए गए है पुलिस की ग्रफ्त में खड़े, इस शक्स इम्तियाज के बच्पन में खेल में इस्तिमाल होने वाले गुलेल को चोरी के रूप में इस्तिमाल करने की आदत पड़ गई पार्किंग में खड़ी गाडियों को अपना निशाना बना कर गुलेल से गाडियों का शीशा तोड़ कर माल पार कर देना इसके बाए हाथ का खेल बन गया फिर गाडियों में रखे सामान को लेकर उडंचु हो जाने में यह माहिर हो गया इसने ज़्यादातर गाड़ियों से शीशा तोड़कर लैपटॉप और गाड़ी में रखे कैश पर अपना हाथ साप किया है ये लोग लैपटॉप को चुराकर नहरू प्लेस में बेज़ दिया करते थे लैपटॉप को चार से पाँच हजार रुपे में बेज़ते थे गुबाइल गुलेल और रुपए बरामद हुए हैं ये लोग ग्रेटर नौइडा नौइडा और दिल्ली में इस तरह की घट्नाओं को अंजाम देते थे फिलाल पुलिस ने गुलेल गैंग के एक सदस्य को जिल भेजा है जबकि बाकी अन्य सदस्यों की तलाश में वो जुट जाने की बात कह रही है तो इस गैंग का आम लोगों ने भी वर्काउट किया है इसको इसमें एक आदमी कृफ़तार हुआ है इसके उपर लगबग दस मुकदमे है हाला कि इसने सुिकार किया है कि ये कम से कम दरजनों केस तो इसने नौइडा में किये है और उसी तरह से इसने दिल्ली में भी ये तोड़ करके सीशा उसके बाद समान चुराने वाला है और इसमें हम लोग बाकी जो इनके नाम दिये हैं जो नाम इन से पता चला है उसको उसके पीछे अमनी टीम लगाई है और साथी साथ जहां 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 एस्ट्रोडिन प्रापर्टी को खरीदने वाले लोग हैं वो कहां पर बेचता था और कितने रुपे में बेचता था जैसे कि मैंने बताया आपको की लैप्टॉप मुखे रूप से लैप्टॉप और बाकी जितने इलेट्रोनिक गजट्स कार में मिल जाते थे उसको ले जाते थे उसके अत्रिक्त यह लोग समान जो भी समान पड़ा और चोरी हुए प्रापटी को यह दिली में बेचते थे और लैप्टॉप इनका चार से पांच जार उपर बिचता था इसमें मिडल में भी हुआ करते थे जैसे ही लेके जिब चोरी करके लेके जाते थे वहाँ पर तो वहाँ पर कोई अदमी था जो समान इनका खरीद लित है वहाँ भी लोगों ने कुछ किया है हमारा है सिक्र्टर वॉन फार जो स्यूस्पूर का पार्ट है उदर भी ऍ Crit और 144 के आजपास के सारे एरियाज में किया है, जो बिजनस पार्क, साइटी पार्क से हैं, वहां पे किया है, और उसके अधर एक दिली में इनों ने बताया है कि ती चार इनके ठिकाने थे, नगाना विहार होगा है, तो इन सभी जबों पे इनोंने. इसके गैंग में कौन कौन है और क्या क्या बरामद गी हुई है अभी एक आदमी है इसके कबजे से एक पिस्टिल बरामद हुआ है एक गुलेल इस गुलेल से सिसे तोड़ता था वो बरामद हुआ है उसके गुली बरामद हुई है कुछ पैसे बरामद हुए है इसके गैंग म परदाफाश एक चोर ग्रफता कुलेल और लोहे के छर्रे से कार का शीशा तोड़ कर देता था चोरी की घचनाओ को अंजाम